जब भी हम बात किसी क्रिकेटर की करते हैं तो बहुत बड़े बड़े नाम हमारे जहन में आते हैं पर हम यह भूल चाते हैं कि ये बड़े खिलाडी भी एक दिन बहुत छोटे हुआ करते थे इन्होंने अपने खेल और हुनर की बदौलत ये मुकाम हासिल किया है ऐसे ही एक निखरता सुरच आज हमारे सामने आ रहे हैं जिनका नाम है राजवर्दन हैंगर गेकर यदि आप भारत अंडर 19 वर्ल्ड कप विजयता तेज गेंद बास राजवर्दन हैंगर गेकर के फैन हैं तो कृप्या इस वीडियो को लाइक करें और वीडियो को अंतक देखें मेंबर 2002 को तुलजापुर महराश्टर भारत में हुआ था राजवर्दन दायहात के बल्लेबाज और दायहात के मध्यम गतिकेद गेनबाज हैं उनके पिता सुभाश हैंगर करकी मौत कोरोना से हो गई थी और उनकी माँ एक ग्रहणी है राजवर्दन को क्रिकेट खेलने क के लिए उनके परिवार ने हमेशा प्रोच साहित किया आये बात करते हैं राजवर्दन के क्रिकेट करियर के बारे में राजवर्दन भारती अंडर 19 टीम के एक महत्वपून सदस्य हैं वो माराश्ट की अंडर 19 टीम के लिए भी खेल चुके हैं वीनु माकन ट्रॉफी के दोरान उन्होंने माराश्ट की ओर से 9 विकेट लिए और 216 रन बनाए जिसके बाद उनका चयन भारत की अंडर 19 टीम में हुआ राजवर्दन ने भारती अंडर 19 क्रिकेट में भी अपना अच्छा प्रदर्शन जारी रखा जिसके बाद उन्हें वेस्ट इन 20 में होने वाल पहला घरेलू T20 मैच माराश्ट के ओर से वडोदरा के खिलाफ 16 जनवरी 2021 को खेला उनकी जर्सी नंबर 77 है आए बात करते हैं राजवर्दन के आईपेल क्रिकेट करियर के बारे में 2022 के आईपेल संसकरन में अंडर 19 और राउंडर राजवर्दन को चनई सुपर किंग्स न किलो है और उनका बॉड़ी मेजर्मेंट चेस 37 इंचेज, वेस्ट 32 इंचेज, बाइसेप 11 इंचेज और राजवर्दन के काले बाल और भूरी आंके हैं आए बात करते हैं राजवर्दन के नेट वर्थ के बारे में राजवर्दन की अनुमानित कमाई 2022 तक एक करोड़ है राजवर्दन ने अपने कोच मोहन जादव से क्रिकेट की गुण सीखे वहीं उनके ट्रेनर और मेंटॉर तेजस मतापूरकर से उन्होंने विरांगन क्रिकेट अकैदमी में क्रिकेट की काफी बारीकियां सीखी है राजवर्दन 140 किलो मीटर प्रतिगंटे की रफ्तार से गेंट फेकते हैं वो मिडल ओर्डर के बल्ले बास है और लंबे लंबे छके मारने के लिए भी जाने जाते हैं भारते टीम की सफल स्पिन गेंट बास रवी चंदन अश्विन राजवर्दन की इन स्विंगर गेंट करने की काबिलियत से बहुत प्रभावित हुए थे